क्लासिकल एक्यूप्रिस्टर की ट्रेणिंग सेरीज में जिसमें आज के पार्ट है हमारा आज क्या पार्ट है हमारा 91 जिसमें आज बात करने मालें अपने कि परीकाडियम की हाइप अपनें हुआने की और ठीक है के अवसकी उर्जा कम होना इस टॉपिक पर बात करने माँ ऑने हैं पुर्जा होने का मंदाल वह इसकी होटनेस गर्मी जो है वह कम होगी तो उसके बोडि पर हमारे लक्षन प्रया होंगे है फिस्ति यह लक्षण है लक्षण सोग एक लोगो इस पर बात करने वाले पूसर से पहले इसका जो रोग होगा जो लक्षण वह वह लोगा तो भाल नेंद जूर्द आना तु कि नीम ज्यार्दा आना कि इस नमबर डू कि शरीर में सुस्ति रहना शरीर में सुस्ति आलस आलस रहना ठीक है नूमर तीन शरीर में थंदक बनी रहना थंदक बनी रहना ठीक है नूमर चार्ड पाचन तंत्र का खराब हो जाना है यानि की श्लों जाना है खराब हो जाना यानि की मंद हो जाना पाचन तंत्र का मंद होना हुआ है अ ते लावा लिए में सक्षम ना हो ना लेने में सक्षम ना हो ना चाहित ना प्रू मी धिंड़ने में सक्षम ना उन्में की वह आजए नहीं नहीं होती है जो जो श्रम नहीं नहीं लें पाते हैं हमें गर्मी की होटनेस की कम्योंती है नुम्र सिस्ष उच्छी इस्थानों पर जाने से दर लगना जाने से दर लगना ठीक है जब ब्रेंगे हमारी हाइपो कंडेशन होगी तो हमें क्या होगा तो श्रेक्ष वावना अगया है जादम फिर जादा लगना जोड़ा कोई भी छोटी मोड़ी बात सुने रशिप्लेशन हो नहीं सग उसमें और भी भावन आएगए तो दुश्में हमारा बेंगो हाई मुख तो यह सार होगा हमारा वेंकि हाइपो कंडिशन निकी हमारी उर्जा जब कम हो जाते है परिकार्डियो में तो इसे आप समझ सकते हैं अगर आपको कभी किसी रोगी में ऐसे लक्सें दिखते हैं तो आप सबसे पहले का करेंगे करेंगे हाइपो कंडिशन का त्रीटमेंट क्या होगा वो आगे की वीडियो में बताएंगे ठीक है दोस्तों इसारा हमारा आज कंप्लीट हो गया फिर नेस्ट वीडियो में बात करते हैं पार्ट नमबर 92 के बारे में